रेकॉर्ड करें अपना वीडियो नोजोटो पर और दिखाएं अपना हुनर ये फनकारी है पुराने जमाने की जब हजारों दिलों का इजहार होता था उन खतों की पाक जमी पर उस स्याही भरे इत्र से और जमाना देखता था प्यार के कुछ हसी नग में लेकिन क्या हो जब उसी पाक जमी पे हर्फ बहर्फ एक नन्नी सी जा की दास्ता लिकी जाए दास्ता कुछ ऐसी कि स्याही का इत्र भी इंकार कर दे महकने से जिक्र था उसमें एहसास की मौत का एहसास एक बेटी होने का एहसास पापा की परी होने का एहसास एक खुशनुमा जिन्दगानी का और उसकी चिता खुद लगाई थी उस पिता ने और आग दी थी उस नन्नी सी जान में महज महज सिर्फ जिन्दा रहने के लिए उस मा के खातर और वो खत था उसी मा के नाम पे जो आज भी अंजान थी अपनी बच्ची की उच सचाई से बरसो बाद उस एहसास की मौत का रूबरू होना जरूरी था जरूरी था क्योंकि वो नन्नी सी जान ठक गई थी वो ठक गई थी उस चिता में अकेली जलती हुई आज थी तो बस बुझ जाने की बेटी के स्याही का इत्व तो महका ना था लेकिन उम्मीद थी उम्मीद थी उसे की शायद शायद अपनी मा की खत की स्याही का इत्व उसकी जिंदगी महका दे वापिस से लेकिन कहते हैं न इस जिंदगानी के खेल भी निराले है उमीद तो थी उसे कि शायद अब उन कापते हुए हातों को सुकून मिल जाएगा लेकिन जब मुठी खोली तो पाया उम्र के फासलों का काला रंग तो अब क्या था ऐसे ही उन दो खतों की कहानी अधूरी रह गई प्यार के नग में तो मिले नहीं लेकिन कुछ ना भूलने वाले जक्म अपना दाग जरूर शोड़ गए शुक्रिया